प्रीविद्यार्थियो आज अमक अच्छा बात के लर्निंग आउस्टम यानि एलो कोड एंट फार जीरो टूप पर भाद करेंगे। आपने कर अभ्यास में एंट फार जीरो बन पर पढ़ागा आज हम आपके भीद में एलो एंट फार जीरो टूपर पढ़ेंगे। जो हमारा एलो एंट फार जीरो टू है वो क्या कोई बच्चा अपने घर्ज में देंगे बता हो दिया पढ़िए। भिंद्य के बारे में समाईए। भिंद्य के बारे में समाईए। चलो अर्जित करते हैं। आज हमार भिंद्य के बारे में यह अपने प्रेश्म नुर्ण किया है। उसको अपना ध्यान देंगे। और हम ध्यान से पढ़ेंगे प्रेश्म को ध्यान से सुनें। सब्यों। प्रेश्म है आनंद के बगीचे में कुल 40 पेड़ हैं। जिसमें सिर्फ दस आम के से समूद्य के पेड़ हैं। अमूद्य के पेड़ों की संख्या के हिस्से को भिंद्य के रूप में इस्पकार लखेंगे। यानि हमारे अमूद्य के बगीचे में कितने पेड़ हैं टोटल। चालिस उसमें से आम के पेड़ किसमें हैं। और लेकिन हमें जा हिस्से में सबस्क्राइफे और 네 antler अगना जैसे वेड़े में लिखते एंसे किस तरह से एक तो चेत्र के बातरूम से समझेंगे चत्र कुट्र मुराती हैं से यह हमारा बगीच्चा है आनद का और इस बगीच्चे में तो तर यानि 40 पेल लगें कितने हैं तो 40 को हम बर्गों के रूम में लिखा लेते हैं तो 40 पेल हैं थोड़ा और तेला में होगा कोई दिन तक नहीं समाच हो जाएगी एक, दो, ती, चाँ, पांट, शे, चाँ, बराबर, आट यह छोटा हो गया बराबर के माल देएग अब लेकिए एक लाइन में हमारे कितने पेल हैं तो हम और बढ़ा लेते हैं क्योंकि हमें 40 पेल लगाना है चालिस पेल के लिए हमें टोटा है अब हमारे पास कितने लिए बरब होगे एक, दो, ती, चार, पांट, एक अबारी लाइन में पंक्ति में पांट है और इज़र को एक, दो, ती, चार, पांट, चार, पांट, शे, साथ, आठ आठ, याणि छालीस वरब होगे कितने वरब हो गया है—्टोटल हमारे चारीस पेल हैं अब तो यह हमारे आम के पेड़ हो गए यहां के दिस जैसे यहां कि उगए है इसमें आप शयां के दिया यह मारे आम के पेंड लगें दस जैसे लगें एक, डो, तीन, चार, पांग, छे, साथ, आट, नौ, टार, आम के पेड़ों गए, छाया के द्वार्ट, अब हमारे पार जो सेस बचा, ये अम्रूद के पेड़ों के, क्योंकि हमारे पार सेस तीस पेड़, इसमें तीस लग जाएंगे हमारे अम्रूद के, ये इसको मैं अच अब हमें ध्यान ये देना है, आम के जो हमारे हिस्सा है, जो भाग है, आम बाला, दस पेड़ों का, ऐसे इसमें कितने वार भाग होंगे, तीन, तीन, यानि एक बाग, दो बाग, तीन बाग, चार, फोटल चार वाग है, ये हमारे टोटल बराबर के कितने वाग हो गए, चार, या हम ये कहें, कि टोटल बराबर के चार वाग हो गए, और उसमें सिर्फ चार में से, हमारे अम्रूद के कितने वाग है, तीन, तीन, तो इसको हम तीन बागें, चार, लिख सकते, क्योंकि हमारे टोटल बाग कितने ह हमारे अवरूद के भागे आप एक लगत से समझें लिए दूसरा तोटल हमारे पेट कितने हैं इसमें 40 लगे वोगे 40 पेट है हमारे टोटल है और 40 में से अवरूद के किने 30 तीस वटे 40 अब हम इसे 30 वटे 40 को सब्सक्राइब करेंगे यह इसको काटेंगे तो हमारे 0-0 कट जाएग जाएगा तो इसके स Mister आज आइगा तो यही तो वाम करना है लोगे आनंद के बगिज़े में पुर 40 फेड़ें जिसमेंसे दस आम के शेश अमूरूद के पेड़ा हैं, अमूरूद के पेड़ों की संख्या के हिस्से को भिन्द के रूप में किस प्रकार यहेंगे? अब ये हमारे ताफ साफ चार आप्शन जेदी एए हमारा ट्यार बटे 5 पैस वी आप द्यार भी बटे 4 पैस वी आप द्यार भी बटे चार और Shri चार भी और ड्या भी बटे 4 तो इसमें कॉन साइफ है राच्जो कॉन सांब यानि भी मने कितना या तो इस तरह से हम इसको बेंद के रूब में लखेंगे उदार के लिए आप आपने और की तरीके से यहां कोड़न पेंद हमारे कितने के इसको दो यानि इसको बेंद के रूब में इसको पेंद के रूब में इसको पीजिए चाल वे फेंद के रूब में इसमें कोई डिलकर्ट किसी बत्ये को जब की समय में आ गया तो बिनके रूप में हम कितने लखेंगे तीन बड़े चार तो कौन सा इसमें तीन बड़े चार में कौन सा अप्सन सही है बी बड़े थैंक यू